नमस्कार दोस्तों, मैं हूं CA Kavita धिंगड़ा और आज हम बात करेंगे section 269 SS, section 269T और section 269 ST के बारे में। सबसे पहले हम section 269 SS की बात करेंगे। Section 269 SS क्या कहता है? अकॉर्डिंग टू section 269 SS हम किसी भी पर्सन से कोई भी लोन, कोई भी deposit या कोई भी specified sum रिसीव नहीं कर सकते in cash more than 20,000 rupees. यानी अगर आप 20,000 से ज़्यादा कैश लेते हैं तो आ, किसी भी लोन या deposit के अगेंस्ट या अदर specified sum के अगेंस्ट, तो वो चीज़ इसके अंदर अलाउड नहीं होगी। यहाँ पर लोन और deposit को हम अच्छे तरीके से पहले से ही जानते हैं कि लोन और deposit क्या है, लेकिन अगर हम बात करें अदर specified sum की, तो अदर specified sum इसके अंदर क्या है? अदर specified sum मीन्स अगर आपने किसी immovable property के अगेंस्ट कोई पैसा लिया मोर देन 20,000, तो वो भी क्या हो जाएगा, डिसअलाउड। अब इसके अंदर एक क्वेश्चन क्या राइज होता है कि अब जो लोन है, deposit है और specified sum है, तो ये तीनों की लिमिट ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड हम अलग अलग लेकर के चलेंगे या तीनों की एग्रीगेट लिमिट आपने 20,000 लेना है? Then तो आंसर क्या है दोस्तों, हमें तीनों की एग्रीगेट लिमिट को 20,000 लेकर के चलना है, अलग अलग लिमिट हमें उसकी नहीं देखनी, ठीक है जी। और अगर हमने इसके तहत कोई ट्रांजेक्शन की, यानी फॉर एग्जांपल मैंने क्या किया, किसी भी आ, कोई भी लोन लिया for 90,000 rupees in cash, मैंने क्या किया, एक लोन लिया 90,000 का कैश में, तो क्या होगा मेरे ऊपर इस केस के अंदर section 271D के तहत पेनल्टी लग जाएगी इक्वल अमाउंट की, यानी कि एज पर section 271D अगर मैंने two six section 269 SS के प्रोविज़न जो है वो तोड़े तो मेरे ऊपर उसकी पेनल्टी लग जाएगी और इक्वल अमाउंट की पेनल्टी आएगी, ठीक है जी। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे section 269T के बारे में। Section 269T बात करता है रीपेमेंट ऑफ लोन के बारे में। अगर हमने repayment of loan in cash किया मोर देन 20,000 रुपीज़ या फिर रीपेमेंट ऑफ deposit किया मोर देन 20,000 रुपीज़, तो भी ये हमारे पास क्या हो जाएगा, डिसअलाउड हो जाएगा अगर in cash more than 20,000 दिया तो। अब अगर इस केस के अंदर हम कोई भी रीपेमेंट ऑफ लोन करते हैं, फॉर एग्जांपल 80,000 का हमने लोन पे किया, तो जो पेनल्टी है हमें section 271E के अंदर लगेगी, उसके अंदर भी हमारे पास इक्वल अमाउंट की पेनल्टी आ जाएगी। फॉर एग्जांपल मैंने 80,000 का लोन रीपे कर दिया किसी भी पर्सन को या deposit रीपे कर दिया, तो मेरे ऊपर क्या लगेगी, 80,000 की एग्री इक्वल अमाउंट की पेनल्टी लग जाएगी एज पर section 271E। इसके अंदर भी जो अमाउंट है 20,000 की वो एग्रीगेटली देखी जाएगी, जितने भी आपके लोन्स चल रहे हैं उन सब की, ठीक है जी। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेक्शन जिसमें लोगों को सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन है, section 269ST के बारे में।
और रूटीन लाइफ में अगर प्रैक्टिकल लाइफ में देखें तो ये सेक्शन कई लोगों पर लगता है, एप्लीकेबल है। Section 269 ST के अकॉर्डिंग हमारे पास तीन जो है, तीन लिमिट्स दी गई हैं। इसके अंदर क्या लिखा हुआ है दोस्तों कि हम दो लाख या दो लाख से ज़्यादा कैश पेमेंट नहीं ले सकते। ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, इसके अंदर जो लोग गलती कर रहे हैं आज के टाइम में सबसे ज़्यादा इन प्रैक्टिस, वो लोग क्या करते हैं कि दो लाख रिसीव कर लेते हैं। नहीं, इसमें दो लाख भी अलाउड नहीं है, इसमें दो लाख और मोर लिखा हुआ है, रुपीज़ टू लाख और मोर, दोनों ही अलाउड नहीं है। यानी आप दो लाख से एक रुपया कम ले सकते हैं, एग्जैक्टली दो लाख अलाउड नहीं होगा। इसके अंदर अलाउड लिमिट कितनी है, one lakh ninety nine thousand nine hundred ninety nine rupees, ना कि दो लाख। तो इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, we cannot receive payment of rupees two lakh और above from a person in aggregate from a person in a day. यानी किसी भी पर्सन से एक दिन में एग्रीगेटली आप दो लाख या उससे ज़्यादा पेमेंट रिसीव नहीं कर सकते। अगर आप दो लाख या उससे ज़्यादा पेमेंट एक पर्सन से एक ही दिन में रिसीव करोगे तो आपके ऊपर सेक्शन 271 डी ए की पेनल्टी लग जाएगी, वो भी इक्वल अमाउंट की ही रहेगी। ठीक है जी। तो इसके अंदर अगर हम एग्जाम्पल देखें, आपने किसी भी पर्सन से, किसी भी पर्सन को आपने बिल इशू किए पच्चीस पच्चीस हज़ार के, आपने उसको दस बिल इशू किए, दस आपने सेल बिल उसको दिए, तो आपकी एग्रीगेट जो अमाउंट है वो कितनी बनेगी, ढाई लाख। आपने क्या किया, वो two lakh fifty thousand in a single day from that person आपने रिसीव कर लिए। अगर आप सिंगल डे में वो two lakh fifty thousand in cash उससे रिसीव करोगे तो वो चीज़ क्या हो जाएगी, डिसअलाउड हो जाएगी, वो चीज़ सेक्शन 271 डी ए की पेनल्टी आपको लग जाएगी। ठीक है जी। अगर हम बात करें इसी सेम केस के अंदर आपके पास दस बिल थे पच्चीस पच्चीस हज़ार के, आपने क्या किया, वो जो बिल थे आपने वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आज रिसीव किए और वन लाख आपने कल रिसीव कर लिए या किसी अदर डे में रिसीव कर लिए। यहाँ पर from a person in a single day आपने दो लाख से कम ही रिसीव किए, one lakh ninety nine thousand nine hundred ninety nine से कम रिसीव किए, ज़्यादा रिसीव नहीं किए, तो ये चीज़ आपके पास अलाउड हो जाएगी। इस केस में आपको कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। यानी अगर ऐसा है आपने कई बिल्स की एक साथ पेमेंट लेनी है तो उसे बाइफरकेट करके लीजिए, एक साथ मत लीजिए। अगर आपने एग्जैक्टली दो लाख की भी अमाउंट दिखाई तो वो आपके पास डिसअलाउड हो जाएगी। ठीक है जी। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, एक सिंगल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड, एक सिंगल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड आप दो लाख या उससे ज़्यादा अमाउंट नहीं ले सकते। यानी अगर मैंने थ्री लाख का एक सिंगल बिल किसी भी पर्सन को इशू किया, मैंने सेल की किसी भी पर्सन को थ्री लाख की और एक सिंगल बिल रेज किया उसके अगेंस्ट, तो मैंने क्या किया, थ्री लाख के थ्री लाख इन कैश उससे रिकवर कर लिए। तो अगर मैं three lakh rupees in cash उससे रिकवर करूँगी तो वो मेरे पास क्या हो जाएगा, डिसअलाउड हो जाएगा, वो मुझे अलाउड नहीं होगा। इसके अंदर भी मुझे सेक्शन 271 डी ए की पेनल्टी लग जाएगी। हाँ, इसके अंदर कई लोग एक टैक्स प्लानिंग करते हैं, वो भी गलत है। वो क्या की जाती है कि तीन लाख का जो बिल है उसके दो, दो लाख या आप ये कह सकते हैं एक लाख नब्बे हज़ार इस साल ले लिए और एक लाख दस हज़ार नेक्स्ट ईयर ले लिए। इसमें वो क्या शो करते हैं कि एक साल के अंदर तो हमने दो लाख से कम रुपए ही लिए, दो लाख भी नहीं लिए हमने तो। लेकिन ये चीज़ भी गलत है। मैक्सिममली जो आप एक बिल के अगेंस्ट, एक ट्रांजैक्शन के अगेंस्ट मनी ले सकते हैं, that is one lakh ninety nine thousand nine hundred ninety nine rupees only. आप इससे ज़्यादा नहीं ले सकते, लाइफ टाइम नहीं ले सकते एक ट्रांजैक्शन से रिलेटेड। तभी जो गवर्नमेंट ने वर्ड यूज़ किया है वो क्या किया है, एक सिंगल ट्रांजैक्शन, कोई भी एक सिंगल ट्रांजैक्शन है उससे रिलेटेड आप लाइफ टाइम में जो पैसा ले सकते हैं वो दो लाख से कम होना चाहिए, ना दो लाख हो ना उससे ज़्यादा हो। मैं बार बार ये वर्ड यूज़ क्यों कर रही हूँ कि ना दो लाख हो ना उससे ज़्यादा हो, ताकि आपके माइंड में ये चीज़ छप जाए कि हमें दो लाख भी अलाउड नहीं है, हमें उससे एक रुपया कम लेना अलाउड है। ठीक है जी। Next one, the most important point, कोई भी सिंगल ओकेज़न से रिलेटेड हम लोग दो लाख या उससे ज़्यादा पेमेंट रिसीव नहीं कर सकते। किसी सिंगल ओकेज़न, सेरेमनी या ट्रांजैक्शन से रिलेटेड हम नहीं ले सकते। सिंगल ओकेज़न की बात करें तो जैसे फॉर एग्जांपल हम किसी मैरिज की बात करते हैं, एक मैरिज में आपने क्या किया, कैटरिंग का कॉन्ट्रैक्ट भी आपने ले लिया, ठीक है जी, और टेंट का कॉन्ट्रैक्ट भी आपने ले लिया, अदर कई चीज़ों का कॉन्ट्रैक्ट आपने ले लिया उसके अंदर, जैसे सजावट का कॉन्ट्रैक्ट आपने ले लिया। अब आपने उसके अंदर क्या दिखाया कि सजावट ने के आपने एक लाख रुपए लिए, टेंट के आपने डेढ़ लाख रुपए लिए और उसके कैटरिंग के आपने दो लाख लिए, तो आपके पास कितने हो गए, साढ़े तीन, चार लाख हो गए। तो आपने ये दिखाया कि जो चार लाख रुपए मेरे पास है वो मैंने अलग अलग ट्रांजैक्शंस के लिए और आपने चार के चार लाख क्या ले लिए कैश में। तो एज पर सेक्शन 269 ST हम अलग अलग जो ट्रांजैक्शन है, है तो वो सिंगल इवेंट से रिलेटेड, सिंगल ओकेज़न से रिलेटेड। तो इसमें क्या कहा गया है कि अगर एक ही इवेंट से रिलेटेड आपने कोई भी पैसा टू लाख और मोर इन कैश लिया तो वो हम डिसअलाउड कर देंगे। इवेंट तो एक सिंगल ही था ना, ठीक है जी। अगर कोई भी सेमिनार है उससे रिलेटेड आपने कई चीज़ों का एक साथ कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, चार पांच चीज़ों का जो लिया, उसमें आप ये नहीं कह सकते कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट है बाइफरकेट नहीं कर सकते कि ये कैटरिंग का था, ये टेंटिंग का था, ये मैनेजमेंट का था, नहीं, वो है तो सिंगल इवेंट से रिलेटेड। तो सिंगल इवेंट से रिलेटेड भी अगर आपने पैसा लिया तो वो इसके अंदर क्या हो जाएगा, डिसअलाउड हो जाएगा if you are taking cash of rupees two lakh और मोर। अगर आप दो लाख से कम कैश ले रहे हैं और बाकी बैंक के अंदर ले रहे हैं, बैंक इन द सेंस कि आप बाय चेक ले रहे हैं और चेक भी कौन सा होना चाहिए हमारे पास, account payee cheque. By account payee cheque लिया, अकाउंट पे डिमांड ड्राफ्ट लिया या अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से लिया तो वो आपके पास अलाउड हो जाएगा, otherwise section 271 DA की पेनल्टी लग जाएगी। तो इसमें मैं एक बार सम अप करना चाहूँगी पूरे के पूरे लेक्चर को। सबसे पहले हमने क्या देखा था, 269SS, अगर हम उसके अंदर क्या था, हम 20,000 से ज़्यादा लोन नहीं ले सकते और अगर लिया तो सेक्शन 271D की पेनल्टी लग जाएगी। अगर हम बात करें सेक्शन 269T, हम 20,000 से ज़्यादा लोन की रीपेमेंट नहीं कर सकते और अगर किया तो हमारे पास सेक्शन 271E की पेनल्टी लग जाएगी। And in case of section 269ST, ST की बात करें तो हमारे पास क्या होगा, सेक्शन 271DA की पेनल्टी लग जाएगी। सेक्शन 269ST के अंदर तीन कंडीशंस थी, कौन कौन सी? सबसे पहली कंडीशन, एक सिंगल डे में सिंगल पर्सन से एग्रीगेटली 2 लाख या उससे ज़्यादा पेमेंट रिसीव नहीं करेंगे। दूसरा, सिंगल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड 2 लाख या उससे ज़्यादा पेमेंट रिसीव नहीं करेंगे। तीसरा क्या था, किसी सिंगल इवेंट या सिंगल ओकेज़न से रिलेटेड आप 2 लाख या उससे ज़्यादा पेमेंट रिसीव नहीं करेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये लेक्चर, ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।